Hello everyone, क्या आप एक class tenth या twelfth के स्टूडेंट हैं और आप cbse के new pattern पे एग्जाम देने वाले हैं? इस सिचुएशन में कुछ Mistake है जिसको अगर आप करते हो अपने प्रिपरेशंस के दौरान तो हो सकता है कि आपका जो रिजल्ट है वो बहुत ही खराब हो, बहुत अच्छा नहीं होगा आपका रिजल्ट। क्या है वो फाइव Mistake, इस वीडियो में हम बात करेंगे। इसमें से दो तीन Mistake ऐसा है जो कि मैक्सिमम स्टूडेंट करेंगे, चाहे वो क्यों ना बहुत अच्छा स्टूडेंट हो या फिर एक एवरेज स्टूडेंट हो। तो इसलिए आप वीडियो को कंप्लीट जरूर देखो ताकि आप ये Mistake ना करो, ताकि आपका रिजल्ट खराब ना हो। तो चलो बात करते हैं हम एक एक करके सारे Mistake का। सबसे फर्स्ट Mistake है कि term वन का और अलग प्रिपरेशंस और टर्म टू का अलग प्रिपरेशंस करना। अगर आपके माइंड में ये ख्याल आ रहा है कि हम ऐसे प्रिपरेशंस करेंगे तो आप बहुत बड़ा Mistake करने वाले हैं। कैसे, हम आपको बताते हैं। अभी तक आप जो पढ़ रहे थे वो क्या पढ़ रहे थे, दो तीन मंथ से तो पढ़ ही रहे थे कुछ ना कुछ। अब होगा ये मोस्ट प्रॉब्ली ये चांसेस है कि term वन का जो सिलेबस आएगा उसमें आप जो अभी तक पढ़े हैं वो सारा इंक्लूड रहेगा। अब वही चीज आप पहले से पढ़ रहे थे और वही चीज को आप फिर से दो तीन मंथ चार मंथ पढ़ोगे तो आप term वन में तो अच्छा कर लोगे क्योंकि सेम चीज आप रिपीटेड पढ़ रहे हो, बट term to में आपको बहुत ज्यादा टाइम नहीं मिलेगा। केवल आपको अगर नवंबर दिसंबर में एग्जाम हो जाता है तो जनवरी फरवरी मार्च, मार्च हाफ ले लो आप क्योंकि मार्च अप्रैल में एग्जाम है, two two and half month आपका बचेगा, तो उसमें आपका प्रिपरेशंस बहुत अच्छा नहीं होगा। तो आपको करना क्या है, आपको करना यह है कि आप term वन के एग्जाम तक ही आप अपना preparations approx seventy to eighty percent syllabus का रखो। ऐसा करने से होगा ये कि आपका प्रिपरेशंस अगर ऐसा होगा तो आप टर्म टू में क्या कर सकोगे, कम टाइम में भी आप फिर अच्छा से अपना सिलेबस फिनिश कर लोगे। ये चीज आप ध्यान रखें, ये Mistake आप ना करें। सेकेंड Mistake है कि केवल एमसीक्यू का प्रिपरेशंस ना करें। अब आपके माइंड में होगा कि सर term वन में तो केवल एमसीक्यू आएगा तो एमसीक्यू का ही प्रिपरेशंस केवल करना चाहिए, बट ये Mistake आप ना करें। हम रीजन बता रहे हैं आपको कि अभी किसी को पता नहीं है कि दिसंबर नवंबर में क्या सिचुएशन होगा। I hope वो सिचुएशन अच्छा ही रहे, बट इन केस अगर सिचुएशन खराब होता है उस टाइम पे आपका एमसीक्यू एग्जाम नहीं हो पाएगा, और अगर आपका एमसीक्यू एग्जाम नहीं हुआ उस सिचुएशन में स्कूल के तरफ से आप लोगों का एग्जाम लिया जाएगा। और हर एक स्कूल में आपको पता है कि डिफरेंट डिफरेंट वे से एग्जाम लिया जाता है। किसी स्कूल में मे बी रिटेन लिया जाए और किसी स्कूल में मे बी ऑब्जेक्टिव लिया जाए, but most of the chance है कि रिटेन ही लिया जाएगा।
और आपके घर से लिया जाएगा। उस सिचुएशन में आप केवल अगर एमसीक्यू का प्रिपरेशंस करके रखते हो तो वहां पे आप फंस जाओगे और आपका जो रिजल्ट है वो बहुत अच्छा नहीं होगा। इसलिए एमसीक्यू के साथ साथ आप अपना क्वेश्चन आंसर का भी प्रैक्टिस उस लेवल पे रखो ताकि अगर एमसीक्यू ना हो सके और रिटेन लेना पड़े उस सिचुएशन में आप उसको फिनिश कर लो। तो ये चीज़ें आप ज़रूर ध्यान रखना, आप ये Mistake मत करना। थर्ड जो Mistake है कि केवल कंसेप्ट को पढ़ लेना और एमसीक्यू क्वेश्चंस का रिवीजन ना करना, प्रैक्टिस ना करना। ये उस टाइप के स्टूडेंट ज़्यादा Mistake करते हैं जो थोड़ा सा अच्छा पढ़ने में होते हैं। वो सोचते ये हैं कि अगर मेरा कंसेप्ट क्लियर है तो हम किसी भी टाइप का एमसीक्यू बना लेंगे। अगर आप ये सोच रहे हैं तो ध्यान रखें, जब भी एमसीक्यू क्वेश्चंस बनाया जाता है उसमें बहुत सारा ट्विस्ट डाला जाता है, जो कि अगर आपके माइंड में ट्विस्ट क्लिक ना हो तो उस सिचुएशन में आपका क्वेश्चंस छूट जाएगा। तो करना क्या है कि कंसेप्ट पढ़ने के साथ साथ आप एमसीक्यू क्वेश्चंस को भी प्रैक्टिस जरूर करें ताकि आप एमसीक्यू में अच्छा परफॉर्म कर सके। फोर्थ Mistake ये है कि एमसीक्यू क्वेश्चंस को मगअप करने का कोशिश करना और रटने का कोशिश करना बिना कंसेप्ट को अच्छे से समझे। अब बोलोगे कि सर एमसीक्यू को तो रटना ही होता है, बट ऐसा नहीं है। रटने का जो क्वेश्चंस होता है वो हंड्रेड में ट्वेंटी थर्टी ही होता है, बाकी सारा चीजें जो है वो कंसेप्चुअली क्लियर होने से आप बना पाओगे। अगर आप केवल रट लेते हैं तो रटा हुआ क्वेश्चंस आया तब तो आप बना लोगे, बट इन केस अगर क्वेश्चंस में थोड़ा सा ट्विस्ट हो गया तो आप नहीं बना पाओगे। तो इसलिए आप अपना कंसेप्ट पे पूरा ध्यान दें और वही क्वेश्चंस को याद करें जो थोड़ा सा ट्विस्ट हो, प्लस वैसा क्वेश्चंस हो जिसका कुछ वर्ड हो जो आप बार बार भूल जाते हैं, उस टाइप के क्वेश्चंस को ही केवल याद करो, बाकी सारा क्वेश्चंस को समझने का कोशिश करो थ्रू कंसेप्ट। और फिफ्थ जो पॉइंट है कि आप ट्रिक मत अप्लाई करो। ट्रिक कहाँ पे आप जनरली अप्लाई करते हो? न्यूमेरिकल्स में। न्यूमेरिकल्स में आप मैथ्स के न्यूमेरिकल्स में और मे बी फिजिक्स के न्यूमेरिकल्स में आप ट्रिक अप्लाई कर सकते हो क्वेश्चंस को जल्दी सॉल्व करने के लिए। बट यहाँ पे क्या प्रॉब्लम होगा वो हम बता रहे हैं। जब भी आप ट्रिक अप्लाई करो तो पहले उस चीज से रिलेटेड कंसेप्ट आप अच्छे से समझ लो, नहीं तो क्या होगा कि जब आप ट्रिक अप्लाई करते हैं तो अगर सिमिलर क्वेश्चंस आया तब तो आप ट्रिक अप्लाई कर लोगे, बट इन केस अगर क्वेश्चंस में थोड़ा सा ट्विस्ट कर दिया उस समय आपका ट्रिक फेल हो जाएगा, आपका शॉर्टकट फेल हो जाएगा। शॉर्टकट लगाना गलत नहीं है, बट आप क्या करें उससे रिलेटेड कंसेप्ट आपका क्लियर होना चाहिए। अगर कंसेप्ट क्लियर होगा और फिर आप उसमें क्या कर सकते हैं, शॉर्टकट लगाते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट अगर कंसेप्ट क्लियर ना हो तो क्वेश्चन अगर ट्विस्ट होगा तो आप नहीं बना पाओगे। इसलिए कंसेप्ट अच्छे से क्लियर कर लेना, तभी आप शॉर्टकट ट्रिक किसी भी न्यूमेरिकल में लगाना, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम फिर आगे फेस करना पड़ सकता है। तो ये टोटल फाइव Mistake था, हम आपको एक बार समराइज कर देते हैं। फर्स्ट Mistake ये था कि term 1 और term टू का सेपरेट प्रिपरेशंस नहीं करना, कंबाइन करके कुछ थोड़ा बहुत कंबाइन करके करना। सेकेंड Mistake ये था कि केवल एमसीक्यू को नहीं पढ़ना है, आपको क्वेश्चन आंसर भी पढ़ना है। थर्ड जो Mistake है कि आप केवल कंसेप्ट को पढ़ करके ये ना सोचें कि आपका एमसीक्यू सॉल्व हो जाएगा, आपको एमसीक्यू भी प्रैक्टिस करना है। फोर्थ Mistake ये है कि सारे एमसीक्यू क्वेश्चंस को रटने का कोशिश ना करें, जो ट्विस्ट है या फिर जिसको आप बार बार भूलते हैं उसी को याद करने का कोशिश करें। और फिफ्थ पॉइंट है कि ट्रिक को ना लगाएं, शॉर्टकट ट्रिक ना लगाएं जब तक आपका कंसेप्ट अच्छे से क्लियर ना हो जाए। I hope ये सारा चीजें आपको समझ में आया होगा, बट अभी भी अगर आपका कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, हम आपके कमेंट का रिप्लाई जरूर करेंगे। और हाँ, चैनल पे न्यू है तो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको इसी टाइप का इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव वीडियो मिल सके सबसे पहले। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में।